हाय नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है STYAM DRIVING SCHOOL में। आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं, मान लीजिए कि आप ट्रैफिक में ड्राइव कर रहे हैं और थोड़ा सा हैवी ट्रैफिक में फिर से जाते हैं तो क्या क्या प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं हमारे दोस्त का नाम क्या है और कितने दिन से ड्राइव कर रहे हैं। आपका नाम क्या हुआ सर जी?
जी, मेरा नाम मोहम्मद चांद हुआ।
अच्छा, कितने दिन से ड्राइव कर रहे हैं?
लगभग 10 से 12 दिन हुआ लगभग।
10 से 12 दिन हुआ। कौन कौन से रोड में गाड़ी ड्राइव कर लिया आप?
ये आपका सोसराय
थोड़ा सा तेज बोलिए।
17 नंबर और ये हॉस्पिटल मोड़ और हॉस्पिटल मोड़ चोरा बगिया साइड में ड्यूटी ऑफिस type का इधर गया और यहाँ आपको सहोखर सोसराय।
और इधर हॉस्पिटल मोड़ और चोरा बगीचा साइड भी आप गए? DT office, ठीक है। और सर कौन कौन से गियर में गाड़ी चला चुके हैं?
ये पहला पहला फर्स्ट टाइम में तो हम चलाए थे 1 नंबर और 2 नंबर, उसके बाद फिर 2-3 दिन बाद उसके बाद तीसरा और चौथा नंबर चलाए हैं।
हाँ, चौथा नंबर चला है।
हाँ,
तो थर्ड नंबर का स्पीड कितना होता है?
थर्ड नंबर का स्पीड लगभग 20 से 25।
25 से 35 होता है, ठीक है।
हाँ
20 से 25, 5 का बहुत कम हो गया।
हाँ हाँ हाँ।
25 टू 35 होता है, फोर्थ का 35 टू 45, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। यदि चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जा रही है, रुक जाइए, काम हो गया। तो दोस्तों अभी हम लोग हॉस्पिटल चौराहा है, यहाँ से हम लोग को चोरा बगीचा साइड बराबर होते हुए जा रहा है। तो देखिए ये अपना हॉस्पिटल चौराहा है दोस्तों, और यहाँ से आगे से आपको राइट लेना है, ठीक है। Very good. सबसे अच्छी बात है कि आपने इंडिकेटर दे रखा है बिना बोले हुए, सबसे वेरी बहुत।
यहाँ से ले लें।
हाँ, यहाँ से राइट लेना। तो राइट लेने के लिए पहले थोड़ा लेफ्ट रखिएगा, थोड़ा लेफ्ट रखिए। हाँ हाँ, राइट के इंडिकेटर दे के रखिए, पीछे देख के राइट घुमाइएगा आप, पीछे देख के। अगर दिक्कत है थोड़ा रुक जाइए, कोई दिक्कत नहीं, घुमाइए राइट धीरे धीरे। चलिए वेरी गुड वेरी गुड,
बढ़िया से बनाओ वीडियो, बढ़िया से गड़बड़ा जाए नया वाला को बढ़िया से।
चलिए वेरी गुड। दोस्तों होता क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा हॉस्पिटल मोड़ है तो थोड़ा सा ज़्यादा रश होता है, तो टर्निंग लेने में अपने को प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे पेशेंस रखना है और एक नंबर पे लगा के आपको रखना है। और देखिए आपका गाड़ी बंद होगी, चालू कीजिए फिर से। क्लच को ज़्यादा नहीं छोड़िए, थोड़ा सा ही छोड़िए। जब गाड़ी बढ़ने लगी आपको रोक के रखना है क्लच को। दोस्तों होता क्या है, थोड़ा सा ट्रैफिक बढ़ने पे होता है कि नए नए लोग को दिक्कत होने लगता है और उनका गाड़ी बंद हो जाता है, क्योंकि वो ब्रेक पहले दबा देते हैं, क्लच बाद में दबाते हैं दोस्तों। चलिए चलिए चलिए, वेरी गुड, बहुत अच्छा। देखिए किस तरीके का रश है यहाँ पे। इससे होता है कि थोड़ा सा ट्रैफिक में अगर टर्न लेना रहता है तो नए नए लोग को परेशानी होती है। बाकी तो हमारे चांद भाई बहुत अच्छा चलाते हैं, जो आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये आपको हॉस्पिटल में चौराहा है, यहाँ से हम लोग चोरा बगीचा साइड जाएंगे। थोड़ा सा आज रूट चेंज करते हैं, रोज रोज 17 नंबर साइड जाके हम लोग थोड़ा सा बोर हो चुके थे। और सीधा जाना है तो यहाँ पे कौन सी लाइट जलानी चाहिए आपको? Parking light. हाँ, पार्किंग लाइट जला दीजिए, वेरी गुड। चलिए दोस्तों ट्रैफिक में होता है कि आपको गाड़ी को एक ही नंबर में चलाना रहता है और क्लच, एक पैर क्लच पे रखिए, दूसरा ब्रेक पे रखिए। इससे होगा कि आपको एक्सीलेटर देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक नंबर में गाड़ी क्लच पे आपको बिल्कुल चलेगी। थोड़ा सा क्लच छोड़िए, हाँ ठीक है, बस। हाँ, मार्केट में आपको ट्रैफिक में आपको पहले क्लच उसके बाद ब्रेक दबाना होता है। इससे होगा कि आपका गाड़ी बंद नहीं होगी सर जी। तो देखिए किस तरीके का आपका ट्रैफिक रहता है हॉस्पिटल मोड़ पे। इस तरीके के ट्रैफिक में यदि आप ड्राइव कर पा रहे हैं तो आपका कॉन्फिडेंस डे टू डे आपका बढ़ता जाएगा। तो दोस्तों हम लोग जो जिन लोगों को भी ट्रेनिंग देते हैं, हमारे पास जितने भी लोग आते हैं उनको मोस्ट ऑफ the time हम लोग ट्रैफिक में चलवाते हैं, जिससे होता है कि उनका कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाता है और वो अपने गाड़ी आराम से ड्राइव कर पाते हैं, क्योंकि वो ट्रैफिक से उनको डर खत्म हो जाता है। दोस्तों देखिए कितना ज़्यादा रश है। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। लगभग 1 से 2 मिनट लग गया हम लोग को हॉस्पिटल चौराहा क्रॉस करने में, क्योंकि ट्रैफिक अभी इस टाइम बहुत ज़्यादा था दोस्तों। लगभग आपका 9:30 का टाइमिंग हो रहा है, तो इस समय रश ज़्यादा रहता है और यहाँ पे गाड़ी का सिस्टमेटिक नहीं चल पाते हैं लोग, सिस्टमेटिक नहीं चलते, जिससे होता है कि आपका ट्रैफिक और ज़्यादा बढ़ जाता है। चलिए थोड़ा मुस्कुराइए, चलिए आगे ध्यान दीजिएगा जी, वेरी गुड। कौन सा गियर में गाड़ी चला रहे हैं?
2 नंबर चला।
2 नंबर में चलिए। दोस्तों ये बात बिल्कुल ध्यान में रखनी चाहिए कि कौन से गियर में आप गाड़ी चला रहे हैं, क्योंकि जब भी आप धीरे कीजिएगा, थोड़ा सा हॉर्न दीजिए, राइट के इंडिकेटर दे रखे। चलिए कौन से गियर में गाड़ी चला रहे हैं, इससे ध्यान में रहने से होता है कि गियर जब आप चेंज कीजिएगा तो आपको मालूम चलेगा कि कौन किधर से किधर लेके जाना है गियर लीवर। दोस्तों ये चांद भाई इनका अपना बैटरी का होलसेलर है इनके पास, और इनका बैटरी जी बैटरी इनका सेंटर है। थोड़ा सा आगे है ना, एक तो पार कर गया आपका, और दूसरा इनका जी बैटरी का सेंटर है। कभी भी आपको मान लीजिए कि बैटरी खरीदना रहे, कार का, बाइक का, किसी भी बैटरी खरीदना रहे तो इनसे संपर्क कीजिए, आपको फ़ायदा होगा। देखिए ये जी बैटरी है दोस्तों, यहाँ पे आप आ सकते हैं बैटरी परचेज करने के लिए। तो दोस्तों हम लोग हॉस्पिटल मोड़ चौराहा से U-turn लेके अब भराव पर पहुँच चुके हैं। देखिए भराव पर किस तरीके का रस आपको देखने को मिलेगा और कितना आराम से ड्राइव करते हैं, बहुत अच्छे से ड्राइव करते हैं, क्योंकि इनका 10-12 दिन लगभग हो गया। और इसके बाद हम लोग चले हैं खंदक पे, तो इसका वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को फॉलो कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे अगर मान लीजिए आप सीखना चाहते हैं, फिर से एक नंबर लगा लीजिए, वेरी गुड। चलिए चलिए चलिए, अगर वीडियो को फॉलो करते हैं तो इससे होगा कि अगर मान लीजिए कि आप ड्राइविंग सीखना चाह रहे हैं तो इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है दोस्तों। जो भी ट्रैफिक का सिस्टम होता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप भी ड्राइविंग सीखना चाहते हैं तो वीडियो को फॉलो कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे होगा कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा बढ़ जाएगा। ध्यान देके उधर बाइक है। चलिए कहीं से भी U-turn यहाँ पे ले लेते हैं। देखिए थोड़ा लेफ्ट रखिएगा, हाँ चलिए वेरी गुड, और लेफ्ट देखिएगा आंटी को, थोड़ा सा मैडम पे ध्यान दीजिएगा। चलिए
आगे ले जाए,
हाँ चलिए चलिए चलिए, थोड़ा सा एक्सीलेटर दे के रखिए क्योंकि स्पीड थोड़ा सा स्लो हो गया था आपका 2 नंबर के लिए। चलिए आपकी बातों को समझ रही है, अच्छी बात है। घुमाइए राइट, उसमें टकराइएगा नहीं। चलिए नहीं तो उनको गुस्सा आएगा तो दिक्कत होगा हम लोग को। चलिए हाँ वेरी गुड, चलिए चलिए वेरी गुड, फिर से दूसरा नंबर लगाइए, वेरी गुड। चलिए पढ़ने दीजिए। तो दोस्तों फाइनली हम लोग देखिए कारगिल चौक पहुंच गए। यहाँ से आगे से सीधा चलिए, देख के गड्ढा देखिए आप <laughs> गड्ढा में डायरेक्ट पार कर दिया आप, ठीक है। थोड़ा ब्रेक करना चाहिए था आप।
ध्यान नहीं दिया।
देखिएगा केला वाला से किधर पार कीजिएगा, राइट से लेफ्ट से, आपकी इच्छा जिधर से। गियर डाउन करना पड़ेगा, 1 नंबर लगा लीजिए। चलिए वेरी गुड। चलिए पीछे गाड़ी है, पीछे नहीं जाना चाहिए, क्लच छोड़िए पहले, हाँ फिर से थोड़ा एक्सीलेटर, थोड़ा एक्सीलेटर, गाड़ी बंद हो गई आपकी, चालू कीजिए, थोड़ा सा क्लच, हाँ थोड़ा सा एक्सीलेटर फिर से दीजिए, हाँ चलिए वेरी गुड। क्योंकि यह थोड़ा सा गड्ढा में आपका टायर था, ठीक है, इस कारण से आपकी गाड़ी बंद होगी। बढ़ाइए स्पीड। चलिए अब आपके लिए एक और टास्क रहेगा कि यहाँ से ऐसे ऐसे घुमा के फिर से उधर ही चलना है आपको, आगे से U-turn घुमाना है, ठीक है, उस रोड से हो।
उस रोड से घुमाएगा तो जाना कुछ जो रोड से आए उसी रोड से
हाँ हाँ हाँ, जाना उसी रोड से, लेकिन उधर से। राइट का इंडिकेटर दीजिए और जो जो चीज़ घुमाने के लिए आपको रेडी रखिए। पहले किधर देखना चाहिए, राइट लेफ्ट ले रहे हैं राइट का, तो किधर देखना चाहिए अपने को, राइट का इंडिकेटर दिए, हाँ राइट, धीरे धीरे पीछे देख के घुमाइए। गियर 1 नंबर लगा लीजिए, इधर गियर 1 नंबर लगा लीजिए। चलिए वेरी गुड, बस बस इतना घुमाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह पूरा उस तरीके का टर्निंग नहीं ना कि एक ही रोड पे घूमना है, यह इस रोड से जा रहा है उस रोड में आपको जाना है, तो पूरा घुमाना नहीं है आपको, ठीक है। चलिए वेरी गुड, हाँ चलिए, हाँ चलिए चलिए, वो रुकिएगा कोई दिक्कत नहीं। अपर लेफ्ट, चलिए वेरी गुड। दोस्तों टर्निंग पे होता है कि लेफ्ट राइट दोनों ध्यान देना पड़ता है, और ये आपका कारगिल चौक है, 4 रास्ता है, यहाँ से आपको राइट जाना पड़ेगा, तो राइट जाने के लिए राइट का इंडिकेटर अभी से दे दीजिए, इंडिकेटर दीजिए, हाँ हाँ पैर ब्रेक पे रखिए और आगे ध्यान दीजिए, और आगे से, और आगे से, और आगे से, हाँ और आगे से घुमाइए, ठीक है।
दिया बस।
चलिए
हाँ।
धीरे धीरे घुमाइए आप, पीछे देख के, पीछे शीशा में बिल्कुल ध्यान रखिएगा कौन आ रहे हैं नहीं आ रहे। चलिए वेरी गुड। तो दोस्तों कितना आसानी से हमारे चांद भाई ने टर्निंग ले लिए, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ कम ट्रैफिक था। इससे ज़्यादा ट्रैफिक आपको देखने को मिला था हॉस्पिटल चौराहा पे, और इससे ज़्यादा भराव पे मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों यदि चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। ट्रैक्टर को ओवरटेक कर पाइएगा
नहीं नहीं कर पाएंगे, जगह नहीं, इसी के पीछे पीछे चलते हैं।
मुश्किल है, क्योंकि जगह नहीं रहता उतना। दोस्तों इस रोड में ट्रैक्टर को ओवरटेक करना बहुत टफ होता है, क्योंकि देखिए कितना जगह रहता है। ट्रैक्टर के बाद एक गाड़ी का जगह है, लेकिन वो कभी कभी देता नहीं है। बड़ा स्पीड अगर हॉर्न दीजिएगा तो दे सकता है जगह, ठीक है। हाँ ठीक है, चलिए दिया आपको रास्ता, बढ़ाइए स्पीड, हॉर्न दे के रखिए। चलिए वेरी गुड, स्पीड बढ़ा के रखिए। चलिए बहुत अच्छा। चलिए यहाँ पे हम लोग ने ओवरटेक कर लिया, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इस रोड पे ओवरटेक करना रहता है ट्रैक्टर को तो कभी कभी बैक से भी दिक्कत हो जाता है, क्योंकि वो जगह देता ही नहीं दोस्तों। और लेफ्ट साइड से भी पब्लिक आती रहती है जिनको उनको ओवरटेक जगह देने में परेशानी होती है। तो आपने हॉस्पिटल मोड़ से चोरा बगीचा चला के आए, तो क्या क्या प्रॉब्लम आज आपको फेस करने को मिला?
प्रॉब्लम हमको ऐसा लगा फीलिंग कि क्लच ब्रेक पे और एक्सलेटर पे तो कंट्रोल पूरा एक दो चौथा नंबर लगा दिया, लगाने का दूसरा नंबर तो चौथा नंबर।
थोड़ा कंट्रोल बन रहा। एक बार आपने चौथा नंबर लगा दी, याद है आप? और एक बार आप एक्सीलेटर दे करने का ब्रेक था
हाँ, ब्रेक देने का वो लग गया, एक्सलेटर गलती से चपा गया।
एक्सीलेटर। तो दोस्तों ड्राइविंग करते समय बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि मान लीजिए आपका ब्रेक करना और एक्सीलेटर दाब दीजिएगा तो आगे वाला आदमी निपट जाएगा, ठीक है दोस्तों।
जी हाँ जी।
तो दोस्तों यदि चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। और आपको चला के कैसा लग रहा है आजकल?
ओ, बहुत अच्छा फीलिंग लग रहा है।
बहुत अच्छा फीलिंग है, लग रहा है कि आप सीख जाएंगे,
जी जी जी, 100%। हाँ।
100% सीख जाएंगे। तो दोस्तों यदि आप भी फिजिकल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए STYAM DRIVING SCHOOL. आपको 100% आपको बिल्कुल ऐसा सीखने को मिलेगा कि अपना गाड़ी आप हॉस्पिटल मोड़ से खंदक पे ड्राइव कर सकते हैं।